नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जादा तर हमारे घरों में फिटकरी जरूर होता है क्योंकि फिटकरी एंटी सेप्टिक के रूप में भी इस्तेमाल होता है और नकारत्मक उर्जा को सोखने के लिए या फिर उसको दूर करने के लिए भी इस्तेमाल होता है वैसे तो चुकि बहुत सारे प्रियोग बताएंगे देखिए फिटकरी का प्रियोग से आपका स्वास भी अच्छा रहता है और कई तरह की समस्याओं से आप बचे रहते हैं वैसे तो अगर कटफट जाए तो खुन को रोकने के लिए भी फिटकरी का प्रियोग होता है इसलिए तो बहुत पहले समय से ही जब पुरुस सेव करते हैं तो फिटकरी का यूज किया जाता है वैसे तो देखिए आज हम आपको फिटकरी के कुछ खास प्रियोग बताएंगे जो आपके जीवन के नकात्मक उर्जा और दरीता को दूर करेगा आपकी परिसानियों को समाथ करेगा तो आईए जानते हैं वो फिटकरी का प्रियोग जो आपके जीवन की परिसानियों समाथ करेगा चलिए सबसे पहले जानते हैं आपके नौकरी और बेपसाय में तरक्क के दुकान दो बड़े चलते हैं पर आपके नहीं चलते ग्रहा काते ही नहीं तब एक छोटा सा प्रयोग कीजेगा अगर आपका दुकान सही से ना चले तब एक काले रंग का कपड़ा ले लें काला कपड़ा आपके घर में होगा कोई भी कपड़ा ले पुराना भी चलेगा पर काला रंगा लीजेगा अब इस कपड़े में फिटकरी का एक डली यानी टुकडा रखे अपने दुकान ओफिस के में दरबाजे पर बाहर की तरफ से सनी बार मंगलवार रभी बार किसी भी दिन बांग दे नकातमक उड़जा भी दूर होगी आपके वैपार में धीरे धी देखेगा तरक्की होने लगा है और धीरे धीरे आपके जीवन की समस्या भी समाप्त होने लगेगी कई बार क्या होता है घर में कलाकलेस बहुत होते पत्ती पत्नी के बीच बंती ही नहीं जगले लड़ाई बाद बिवाद बहुत सारे टेंसर एक छोड़ा सा काम करें यह तो आप किसी भी दिन कर सकते हैं रात में सोने के पहले आप जिस बेट पे सोते हैं आप लों के नीचे एक कांच के ग्लास में पानी ले लें और उसमें एक फिटकरी का टुकड़ा डाल कर रख दें अगली सुबह उस पानी को पीपल के पेड में डाले अगर पीपल का बादे में डालिएगा घर की कला कलास दूर हो जाएगी और आपस में प्रेम बढ़ने लगेगा ऐसा अप लगातार कुछ दिनों तक करें पंदरह दिन आपको रिजल्ट मिल जाएंगे पॉजिटी तो बहुत सारे बच्चों को जॉब के लिकर बहुत टेंसन है तो अगर कोटा सा काम करें फिटकरी के छोटे-छोटे पांच टुक्रे ले ले याद रखिए पांच टुक्रा और आपको छे नीले पुस्प यानि ब्लू कलर के पुस्प लेने हैं छे और एक कमर में बांधने वाला बेल्ट एक नया बेल्ट ले ले मिलता है बच्चों लोगों का भी कोई भी ले ले अब इन सभी चीजों को किसी भी दिन खासकार अगर मंगलवार का दीन हो तो ज्यादा अच्छा रहेगा देवी मां के मंदिर में जाकर वहां पर रख दें आपके जीवन की समस्या दूर हो जाएगी जो लड़की लोग का बेल्ट होता है वही बाला ली भलता मिलेगी कि कर्ज एक ऐसी समस्या है जिसमें एगर आप एक बर फस जाएं तो निकलना लगेगा जैसे बहुत ही मुस्किल काम है और इस जवाने में कर्ज की समस्या से लगभग हर कोई परेसान है फिटकरी का एक छोटा सा प्रयोग आपको कर्जों से भी बहार निकाल कर्च से मुक्ति के लिए आपको चाहिए होगा थोड़ी सी फिटकरी फिटकरी चिर्गदें पांन के पत्ते पर लपेट कर कलावा kommen बान कपता ले ले उसपर फिटकरी रखे पुकड़े और सिंदूर एक चुटकी डालगे उसके लाल कलावा से इसको बान दे सांके वक्त नीचे किसी भारी चीज से पत्थर बेगर से ले जाकर आप दबा दीजिए तीन बुद्दवार लगातार करें कोई देखे नहीं टोके नहीं क्योंकि यह टोटका है एक बात याद रखिएगा आप अपने कीचन में रसोई में एक कांच के बाउल में छोटी सी कटोरी में एक एक ऐसा परियोग जिसका कोई काठी नहीं है कई बार क्या होता है ऐसी इक्षा होती है जो पूरी ही नहीं होती तब आप उसके लिए एक छोटा सा काम कीजिए किसी भी सनिवार के दिन कर सकते हैं आपको एक रुमाल लेना है अब रुमाल के ऊपर एक फिटकरी का टुकरा रखें रुमाल किसी भी रंका हो सकता है सफेद भी हो सकता है किसी भी कलर का है अब लगातार साथ दिनों तक अपने साथ लेकर ही यानि कि अपने तक्ये की नीचे रख लीजे और रहने दीजे साथ दिनों तक सोने से पहले उस रुमाल को अपने हाथ में रखें और अपने पूर्ण से उस फिटकरी को निकाल कर किसी साप सुतरी जगह पर गड़ा करके उसको डाल दे और उसके उपर एक तूलसी का पौधा या आम का पौधा लगा दे और उसमें पानी भी गर्या देते रहें जैसे जैसे पौधा बड़ा होता जाएगा आपकी मनुकामना भी पूर हिए हमारे सास्तों में वैसे तो बहुत सारी जानकारी दी गई हैं उसमें एक जानकारी यह भी है अगर धन की देवी लक्षमी आपसे रुष्ट हो जाए तो रोज रात में सोने के पहले फिटकरी से अपने दांटों को माज़े या फिटकरी मिलावा पानी से कुला करके प आपसे प्रसन्द होती है आपका सरीर भी फूस्ते रहता है जाहे नहाने के पानी में कि फिटकरी फिटकरी वगूमा लें फिर '' फिटकरी'' को रख में ठीक बालeremi गूतव होता है। संहला पर दिए कि बर क्या होता है आपके घर-परिवार में लगता जैसे किसी की नजर लग गई है तब ऐसे में छोटा सा काम करें जो वेक्ती नजर दोस्से पिडित है उसके सर से लेकर पैर तक एक छोटा सा फिटकरी का टुकरा ले ले साथ बार उल्टा वार ले अंटी क्लॉग वाइज अब तलबे पर फिटकरी जरूर लगाईएगा जब अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वह वापस से उसी के पास चला जाएगा और जीवन की बहुत सारे समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी लेकिन देखिए आज हम अगर सिंपल तरीके से आपको दस बाते बताएंगे पहला अगर ड्रावने सपने आते हैं तो अपने बिश् सपने आना बंद हो जाएगा और भागिप का भी साथ मिलने लगेगा तंत्रमंत क्रियां समाप्त हो जाएगी इससे आप कुछ दिन में ये पानी पानी होने लगेगा तो इसको फेक दें गंदे नाले में और फ्रेस रख लीजेगा अगर आपके घर में चोटे बच्चे है बार बार नीन में डरते हैं तो बच्चों की सिराने भी आप मंगल या रभी बार के दिन फिटकरी के टुकरे रख सकते हैं बच्चे डरेंगे रहीं तीसरी बात अगर आपको दुकान बैपसाय नहीं चलता या लगता है कि तंद क्रियां हैं बाधाय आती हैं बहुत सारे पैसे ब्लॉक हो गया है बहुत से मुस्क्रें होती है तब काले कपड़े में फिटकरी बांध कर अपने बैपसाय स्थल पर लटका दें चोटा सब्सक्राइब किसी भी सनिवार को अगर घर परिवार में बहुत जादा जगडा हो तब जो परिवार का में ब्यक्ती है अपन बालकनी में है जो ऐसे स्थान पर खुले जहां खंडर के तरह मकान है जिस मकान में कोई नहीं रहता है या फिर प्लॉट पड़ा है खाली जमीन है बरसों से बंद है तो ऐसे जगह जो है भूत प्रेत के कबजे होते हैं निगेटिव इनर्जी जादा होती है तो ऐसे खिड फिटकरी का टुकरा जरूर रखें नकात्म कुर्जा को सोंख लेगा और आप लोग सुरक्षित रहेंगे अब देखिए कई बार होता है कि नजर दोस्ट जल्दी लगती है हमना कि इसके बारे में हमने विस्तार से बताया तो आप इस फिटकरी से उनको नजर उतार कर जो लगा है आग में जला दें अगर आप अपने दात माचते हैं तो धनला तो हम आपसे विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें और आपके कमेंट्स का भी हमें इंतिजार रहे हैं अ झाल झाल झाल